आप सभी लोगों ने देखा कि 2022 में उत्तर प्यदेश में आपकी बिधान सवा चुना हुए और इसमें आपने देखा कि BJP को बहुमत मिला यानि कि भारतिय जिन्ता पायर्टी को बहुमत मिला और आपने देखा है कि योगी आदितनाद को मिला को बिधान सवा चुना हार चुके हैं अपनी सीठ हार गए थे लेकिन आप लोगों को एक बात और याद रुखे चाहिए अगर अभी वीदे केसाव परसाद मोरिया विधान परिशत की सदस है याद रखेगा और अगर आप फिर भी अगर किसी वी सदन के सदस नहीं विधान सबाग यह भी नहीं विधान परिशत की नहीं फिर भी आप लोग 6 महीने तक उप मुखमंत्री मंत्री या मुखमंत्री र बने थे वो किसी भी सदन के सदस नहीं थे या फिर आप लोग बिहार जाईए नीतिस कुमार वो विधान परिशत के जरी चुनाओ लड़के और मुख मंत्री बनते हर बार तो इनके आगे कोई प्रॉबलम नहीं है लेकिन हाँ एक बात आप लोगों को माननी पड़ेगी जो आप लोग देखते थे कि 2017 का विधान सभा चुनाओ हुआ था उसके बाद ऐसाब माना जा रहा था कि केसो परसाद मोरिया को मुख मंत्री बनाया जाएगा और उनी के चेहरे पर एक तरसे चुनाओ लड़ा जा रहा था लेकिन इस बार आप सभी जानते ही कि योगी आदित सभा यह आपको देखने को मिलेंगे केसो परसाद मोरिया और केसो परसाद मोरिया याद रखिए बीजेपी में जो सीस नेतित थे फिर चाहिए प्यदान मंत्री मोधी साह हूं अमिर साह हूं इनके काफी खास माने जाते हैं और एक OBC का बड़ा चहरा भी है उत्तर पुदे सब्सकिल होता बीजेपी के लिए आंगे आने वाले चुलाओं के लिए उत्तर विदेश आपको दिखाई दी रहा है और आप देखिए इसकी राध्धानी लखनव है और आप सभी जानते हैं कि उत्तर विदेश राजनीती की दिरिष्टी से काफी मात्पूर है क्योंकि व अधिक तरफिधान मंत्रियों को देखेंगे तो वो तरफिदेश से ही आये हुए है निकलके बरतमार पिदान मंत्री मौदीस आपको देख लिए उनका संसदीय चेत बनारस है बनारस से चुनकर आते हैं ठीक है और यह आपको दिखाई ही दे रहे होंगे केसाओ परसाद अगर हम लोग इनके बारे में बात करें तो इनका पूरा नाम है केसाओ फरसाद मौर्या और 7 मई 1989 में इनका जनम होता है सिरातु कोसंभी उत्तर कडेश में इनका जनम होता है OVC से पिछा बरक से समंद रखते हैं और इनके पिता का नाम से आमलाद मौर और माता का नाम धनपती देवी मौर राजकुमारी देवी मौर इनकी माता का नाम और पतनी का नाम राजकुमारी देवी मौर इनके दो बेटे हैं यूगिस कुमार और आसीस कुमार इनके बेटे हैं सिक्षा की बात करें कि सो बिरसाद मौरियागी दो भी ये हिंदी में लेटरेचर किया हुआ है इनोंने और इलावाद विस्विध्याले से पड़े हुए और आप सभी जानते हैं कि एक राजनेता है और ओद्योग पती भी है और भालती जनता पार्टी से भी जुड़े हुए है अगर हम लोग इनकी राजनेते क्यात्रा को देखें और तो उन्होंने अपने राजनेतिक सफर की सुरुआज सन 2002 के विधानसाबा चुनाओ में सिराथू विधानसाबा चित से की थी लेकिन उन्हें इस विधानसाबा सीट से वासापित्यासी राजू पाल से हार का सामना करना पड़ा था इसके बाद केसो परसाद मौरिया 2007 की विधानसावा चुनाओ में इसी से दुबारा सीट से यानि की सिराथू सीट से चुना लड़ते हैं लेकिन उन्हें इस बार भी हार का सामना करना पड़ा लगाता है दो बार हार का सामना करने के बाद 2000 बारे में उन्हें सिराथू विध प्रफाइक की रूम में चुना जाता है और आप देखेंगे साफा की सरकार बनी थी 2000 बारे में फिर आप देखेंगे दो बार विधायक रहिण के बाद 2014 के चुनाओ में लोकसभा चुनाओ में केसाओ पिरसाद मौरिया भारती जिन्तापार्टी की तरफ से लोकसभा यानि कि लोकसभा सदस चुने जाते हैं और आप सभी को मालू होना चाहिए कि देखें बिधान सभा को चुनाओ होता है इसके लिए अगर आपको चुनाओ लड़ना है बिधायक का तो 25 साल आपकी उमर होनी चाहिए और लोकसभा का लड़ना है तो 25 साल होनी चाहिए और इ उपु मुखमंतरी भी नियुक किया गया था उत्तरपलेस के डेप्टी सीएम केसाव परसाद मौरे यूपी विधासवा चुनाओ 2022 में सिराथु विधास चावास से अपनी सीट नहीं बचा पाए इस सीट पर आप देखेंगे समाजावादी पार्टी की जो गटवंदन थी पल्लवी पटेल ने जीत हांसिल की और किसाव परसाद मौरे या 7337 वोटों से हार का सामना करना पड़ा 2022 में केसाव परसाद मौरे या एक बार फिर्यों की याद इतना सरकार में और यसे में यापता है कि उन्हें आंगे चलकर उत्तरफिदेश बिधान परिशत का सदस नुक किया जाएगा और वो आराम से हो जाएगा ज्यादा प्रोब्लम नहीं रहेगी ये तो किसाव परसाद मौरे या की राजनेती की यात्तरा होगी इनसे बिवाद भी कुछ जुड़ी रहे है 2014 की लोकसभा चुनाओ के तवराज चुनाओ आयो को दिये हलब नामे सिसाफ हुआ कि उन पर 10 गंभीर आरोपों के मामले दर्ज है जिसमें 302 हत्या का केस धारा 153 धंगा को बढ़ावा देने का केस और धारा 420 धोकदारी का केस जैसे आरोप भी उन पर लगे है 2011 में मुहमत गौस हत्याकार्ण में उनका नाम सामिल है और जिसके चलते हैं उन्हें जेल भी जाना पड़ा था हाला कि इस केस में वह बरी हो चुके हैं जब उनसे पूंचा गया कि अरिद्वार में धरम संसत के मंच से दिये गए हिंसा भढ़काने बाले बयानों के बाद सुवे के मुकमंतरी चुक रहते हैं तो ऐसे बयान देने बालों को और भी बड़ावा मिलता है तो उनके होसले और बढ़ते हैं धर्माचारों को अपने मंज से कहने का अधिकार है। आप हिंदू धर्माचारों की इस described क्यों करते हो। बाकी धर्माचारों के बारे में क्या-क्या बैयान दिये गए। और उपात क्यों नहीं होती है। बाचित की दौरान, केसऔ परसाद माBillia Naráaj हो गए। और माई निकाल कर फेग दिये थे, तो इस पार भी आप देखी काफी इनका क्या रहा था, चर्चा में रहा था, यह BBC इंटर्व्यू बिवाद रहा, BBC को इनने इंटर्व्यू दिया हुआ था, तो यही कहानी रही है कि सफर साथ मौरिया की, आंगे किस तरह का इनका जीवन र आएंगे, तो चलिए आप लोग और किसी के बारे में जानना चाहते हों, तो बताईए उसका नाम भी बता दीजेगा, और आप लोग इंज्वाए करते रहे हैं, अम लोग तो मिलते ही रहेंगे फिराल,